पूरी से लेकर एहमदाबाद तक में तैयारी अंतिम चरन में है इस तरह थियात्रा को लेकर लोगों में अभी से गजब का जोश देखा जा रहा है आकर भगतों में भगवान जगनाद को लेकर गहरी आस्था की वज़े क्या है भगवान जगनाद की वो कैसी महिमा है जो भगतों को अपनी ओर खीच लेती है ये सब जानने के लिए लात्रा निकलती है उस दौरान आम से लेकर खास तक हर कोई भक्ती के रंग में रंगा नजर आता है भगवान जगनात की महिमा अपरमपार मानी जाती है इसके पीछे की वज़े जानने के लिए देखे हमारी उडिसा की पूरी है और भगवान जगनात श्री राधाजी और श्री कृष्ण के यूगल स्वरूप का संयुक्त स्वरूप है यानि भगवान जगनात राधा देवी और भगवान कृष्ण के यूगल स्वरूप का प्रतीक है और भगवान कृष्ण उनके एक अंश माने जाते हैं। सकता है। कोई कुछ भी नहीं आता है। महाप्रभु को भाव पूजा करिए। और भाव पे अब महाप्रभु को आपके डोरी में बान सकते हैं। यह भाव प्रिय भगवान है। यह भव्त प्रिय माधव है। पूरी के जगरनाथ धाम को धर्ती पर वैकुंट भी कहा गया है। इस जगरनाथ धाम में भगवान जगरनाथ बड़े भाई बलभद्र और वहन सुभद्रा के साथ विराजते हैं। हिंदु धर्म के अनुसार से चार धाम बद्रिनाथ, द्वारिका, रामेश्वरम और पूरी है। मानने ता है कि भगवान विश्णू जब चारो धाम पर बसे तो सबसे पहले बद्रिनाथ के जहां उन्होंने स्नान किया। इसके बाद वो गुजरात के द्वारिका गए और वहां कपड़े बद्ले। द्वारिका के बाद उरिश्ण के पूरी में उन्होंने भूचन किया और अंत में तमिलनाथू के रामेश्वरम में विश्राम किया। पूरी में भगवान विश्णो ने भूचन किया था इसलिए यहां के जगनात मंदिर के प्रसाद का बहुत ज्यादा महत्व है जो महाप्रसाद है जगनात महाप्रभू को यहां पे हमारे महाप्रभू 56 भोग खाने वाले भगवान है यह 56 प्रकार के भोग महाप्रभू बोजन करते है और इस प्रसाद जो है जगनात जी का नाम से भी जगनात महाप्रसाद सबसे बड़ा है जगनात महाप्रसाद जगत प्रशार हाते समस्त्वग्त समाज पूरे भारत नहीं पूरे विश्व में यही जगनात महाप्रवु का निर्माल्य और महाप्रशाद को खाने के लिए वो इच्छुग रहते हैं तो इसके लिए जगनात पूरी में सबसे बड़ा जो महत्व रखता है वो जगनात लकड़ी के मूर्थियों वाला देश का ये अनूखा मंदिर है भगवान चकनात के मूर्थी लकड़ी से बनी है इसलिए उन्हें भगवान विश्णु के नरसेंग अवदार के साथ पहचाना चाता है जो लकड़ी के खंबे से प्रकट हुए थे भगवान चकनात के महिमा के साथ ही मंदिर से जुड़ी ऐसी कई कहानिया है जो सद्यों से रहस्य बनी हुई है मंदिर से जुड़ी एक माननेता है कि जब भगवान कृष्ण ने अपने देख का त्याग किया और उनका अंतम संसकार किया गया तो शरीर के एक हिस्ते को छोड़ कर उनकी पूरी देख पंचे तत्थों में विलीन हो गई माननेता है कि भगवान कृष्ण का हृदय एक जिन्दा इंसान की तरह भी धड़कता रहा कहा जाता है कि वो दिल आज भी सरक्षित है और भगवान जगनात की लगड़ी की मूर्ती के अंदर है ये भी कहा जाता है कि जगनात मंदिर में दुनिया के सबसे बड़ी रसोई है इस रसोई में 500 रसोई और उनके 300 सहियों की काम करते हैं इस रसोई से जुड़ा एक रहस्य ये है कि यहां चाहे लाखों भगता जाएं प्रसाद कभी कम नहीं पड़ता लेकिन जैसे ही मंदिर का गेट बंध होनी का वाक्त आता है प्रसाद अपने आप खत्म हो जाता है यानि प्रसाद यहां कभी व्यर्थ नहीं होता इन सब के अलावा यहां ब्रह्मपदार्थ, सिंगत्वार, मंदिर के जंडे जैसे कई रहस्यों की बाद कही जाती है लेकिन वंदापना की परंपरा कायम है भगवान जगनाज की महिमा और तमाम मानेताओं को लेकर भक्तों में उनकी प्रती ऐसी गहरी आस्था है जो आम दिनों के अलावा हर साल निकलने वाली भगवान जगनाज की रथियात्रा में दिखाई पड़ती है पूरी से अजेनाज के साथ ब्यूरर रिपोर्ट गुड निउस टुटे आसाड मास के शुकलपक्ष की दुवित्य तिथी के दिन भगवान जगनाज की रथियात्रा निकाली जाती है जिसमें शुद्धालूओं का सैलाब उमरता है इस रथियात्रा का क्या महत्व है, रथ का निर्मान कैसे होता है, रथियात्रा से जुड़ी परमपरा और रहसे क्या है इस सब के बारे में जानने के लिए देखे हमारी ये खास रिपोर्ट परमपरा, संस्कृति और श्रध्धा जब सदियों की यात्रा तै करते हैं, तब आस्था का ऐसा जन समद्रू मरता है भगवान जगनात की नगरी में आस्था के उत्सब की भव्य तैयारी है हर साल की तरह इस साल भी भगवान बलभद्र, बहन सुभद्रा और भगवान जगनात के रथों का श्रिंगार देखते ही बनेगा पुरी एक बार फिर उस रथ यात्रा का साक्षी बनेगी, जिसकी गाथाओं का सिरा पुरानों से भी गुजरता है भगवान जगनात की रथ यात्रा की इतनी जादा महिमा इसलिए है क्योंकि एक मात्र मौका होता है जब आशार शुक्ल दुतिया तिथी को भगवान जगनात अपने मंदिर से निकल करके अपने भक्तों के बीच में जाते हैं और उनकी समस्याओं को दूर करते हैं चुकि भगवान स्वयम अपने भक्तों के पास जाते हैं इसलिए ये अवसर बहुत महत्वपूर हो जाता है पुरी में भवे रथ यात्रा का संयोग भले ही आसाड में बनता है लेकिन रथ के निर्मार से लेकर उसके श्रिंगार तक की यात्रा किसी तपस्या से कम नहीं है बसंद पंचमी में होती है शुरुवार बसंद पंचमी पर ही रथ बनने के लिए लकड़ी का चैन होता है रथ यात्रा के तीनों रथ नीम की लकड़ी के बने होते हैं रथों को बनाने का काम अक्षय स्विदिया से शुरू होता है और दो महीने के कठिन परिश्रम के बाद जाकर रथ तयार होता है रथ के लिए लकड़ी को सोने की कुलहरी से काटा जाता है रत के निर्मार में सीधी और शुद लकरी कहीं प्रयोग होता है सोने की कुलहारी से प्रतिकात्मक निशान बनाया जाता है रत निर्मार में कील धातू का इस्तमाल नहीं होता है रत बनाने वाले दिन में एक बार करते हैं साधा भोजन पूरी तरह साद्विक तरीके से रहते हैं रख बनाने वाले यात्रा के लिए तीन भवे रथ तयार किया जाते हैं इनों के अलग-अलग नाम होते हैं बलराम के रथ का नाम तालधज होता है सुभद्रा के रथ का नाम दर्बदल या पधरत होता है भगवान जगनात के रत को नंदी घोश या जैगोश कहा जाता है पुराणों में रत यात्रा के फल को सौ यगो के बराबर बताये गया है सकन पुराण में कहा गया है कि रत यात्रा में जो वैक्पी श्री जगनात जी के नाम का कीर्दन करता हुआ गुंडीचा नगर तक जाता है, वो अपुनर जनम से मुक्त हो जाता है कोई भी वैक्टी भगवान के नाम का केतन करता हुआ रथियात्रा में सम्मिलित होता है, उसकी सारी मनोकामनाय पूरी होती है रत्यात्रा में भाग लेने मात्र से संतान सम्मंधित सारी समस्यां दूर हो जाती है यही वज़े है कि जब पूरी के पवित्र मार्गों से रत्यात्रा निकलती है तो भगत और भगवान एकाकार नज़र आते हैं रत्यात्रा की महिमा के बारे में इसकंद पुरान कहता है कि जो कोई भी भगवान का कीर्टन करता हुआ रत्यात्रा में सम्मिलित होता है वो पुनर जन्म के बंधन से मुक्त हो जाता है रत्यात्रा में केवल शामिल होने मात्र से पापों का प्रायश्चित होता है और बहुत सारे यग्यों का शुबफल प्राप्त होता है बलराम जी चलते हैं उनके पीछे माता सुभद्रा और सुदर्शन चक्र होते हैं और अंत में श्री जगरनाथ जी सबसे पीछे चलते हैं रतो पर विराजमान होकर भगवान मौसी के घर कुंडिचा मंदिर जाते हैं देखे ये तो हजारों साल पुराना है और सत्य यूग से महाप्रवु का ये परंपरा चलता आ रहा है जो ये रत्र जात्रा है इस पवित्र रत्र जात्रा में महाप्रवु रत्न सिंगासन से निकल के बाहर चले आते जो ग्रांड रोड है जो स्री मंदिर से लेके गुंडिचा मंदिर तक रत्र चलता है अगर आप रथियात्रा में शामिल नहीं हो पाते केवल रथियात्रा के दर्शन भी करते हैं और रथियात्रा वाले दिन भजन कीरतन करते हैं तो आपको निश्चित रूप से लाब होता है जगनात मंदिर से हर साल भवे रथियात्रा का आयोजन किया जाता है जिसमें शामिल होने के लिए देश विदेश से बड़ी संख्या में श्रधालू पहुचते हैं यहां रथियात्रा के लिए रथ का निर्मान तो होता ही है इस मंदिर में मूर्ती बदलने की परंपरा भी है साल में दू असार लगने पर मूर्तियां बदल दी जाती है अमूमन 12 से 15 साल में एक बार मूर्तियां बदल दी जाती है मूर्तियों को बदलने की इस परंपरा को नवकलेवर कहा जाता है जिसका आर्थ होता है नया शरीर भगवान जगनात, बलभद, सुभधरा और शुधर्शन की पूरानी मूर्ती को बदल कर मंदिर में नई मूर्तियां स्थापित की जाती है यही नहीं जब मंदिरों में मूर्तियां बदली जाती है तो शहर की विजली काट दी जाती है जिस पुजारी को मूर्तिया बदलनी की जिम्यदारी मिलती है, उसकी आँखों पर पत्टी बांधती जाती है मूर्तियों के लकडी से बने होने के चलते, उनके ख्शय होने की आशंका होती है इसलिए वो एक तैज समय के बाद बदल दी जाती है जाहिर है ये कुछ ऐसी परमपराएं हैं जो जगनात मंदिर को कई दूसरे मंदिरों से अलग बनाती है पुरी से अजयनात के साथ ब्यूरो रिपोर्ट गुड निश टुडे वैसे आपको बता दे कि देश में कई जगों पर भगवान जगनात की रथियात्रा धूम धाम से निकाली जाती है इस बार साथ जुलाई को रथियात्रा निकाली जाएगी जिसकी पुरी से लेकर एहमदाबाद तक जो शोर से तैयारी हो रही है रथियात्रा शांती पूर्ण तरीके से निकल सके इसको लेकर सुरक्षा पर खास ध्यान दिया जा रहा है साथ जुलाई को निकलेगी भगवान जगनात की भव्य रथियात्रा रथियात्रा के लिए पुरी से एहमदाबाद तक जबरदस्त तैयारी ओरिशा के पुरी में रथ निर्मान को अंतिम रूप दिया जा रहा है इसके बीट वहाँ भक्तों के पहुँचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है अभी से उन में रथियात्रा को लेकर जबरदस्त उत्सा है अभी देखेंगे जगनात को सौब लेकर देखेंगे एक साथ में और रख पी अम्रा मतलब जगनातों को अभी नहीं मिलेगा जियेश्ट पुर्णिमा के दिन भगवान जगनात बहन सुभद्रा और बड़े भाई बलभद्र को गर्ब ग्रिह से बाहर लाकर स्नान कराया जाता है माना जाता है कि इसके बाद भगवान जगनात बीमार पढ़ जाते हैं और उन्हें बुखार आ जाता है बीमार होने के बाद भगवान पंदरह दिनों तक शैन कक्ष में विश्राम करते हैं इसके बाद आशार शुकलपक्ष की द्वितिया तिथी को वो स्वस्त होकर बाहर आते हैं इस खुशी में भव्य रथियात्रा निकाली जाती है खास बात ये है कि इस बार पूरी में रथियात्रा के अफसर पर दुरलव संयोग बन रहा है दरसल इस साल भगवान के रथियात्रा नव योवन दर्शन और नेत्र उत्सव की शुवति थी एक ही दिन पढ़ रही है इसके पहले 1909 और 1971 में ये शुवति संयोग बना था लिहाँसा इस बार पूरी की रथियात्रा और भी दिव्या होने वाली है इस बार रथियात्रा दो दिन हो रहा है इसलिए क्योंकि एक दिन में तीन दिन का काम हो रहा है जगन्ना जी का पर्दा खुलेगा फिर निर्ट्र उष्यव नवयवन दर्शन और साथी साथ रच्छात्रा एकी दिन में हो रहा है पूरी के अलावा और जगह भी भगवान जगन्नात की रथियात्रा की भव्य तयारी अपने आखिरी चरण में है एहमदाबाद में भी साथ जुलाई को भगवान जगन्नात की 147 वी रथियात्रा धूम धाम से निकालने की पूरी तयारी है रथियात्रा यहां शांती पूर्ण तरीके से निकल सके इसके लिए पुलिस प्रुशासन मुस्तैदी बरत रहा है यहां केंद्री ग्रिह मंतरी अमित शाह मंगला आर्थी करेंगे बगवान जगन्नात की 147 वी रथियात्रा को लेकर सारी तयारिया पूर्ण हो चुकी है और अब से तीन दिन जो है पूरा जो कारेकरम चलेगा भगवान जगन्नात साथ जूलाई को जो है एमदाबाद के नगर ब्रह्मन पे निकलेंगे तब तक के लिए सारी तयारिया हो चुकी है पूरी तरह से चुस्त पूलिस बंदोबस्त जो है वो लगाया गया है पुलिस के प्रशाशन के द्वारा जो है कोई भी प्रकार की चूक न रहे जा है उसके लिए आज रिहर्सल भी किया गया और तकरीवन 18,000 से ज्यादा पुलिस कर्मी जो है पूरे रूट पे रहते हैं 16 किलोमेटर लंबा ये रूट है जिसमें भगवान जगनात उनकी बहन रत्यात्रा पे निकलते हैं और बक्तों के पास जाके उनको दर्शन देते हैं साल में सिर्फ ये एक दिन होता है कि जब खुद भगवान अपने बक्तों के पास जाते है और उनको दर्शन देते हैं तो उसके लिए सारी तैयारिया हो चुकी है रत्यात्रा को लेकर सुरक्षा विवस्ता पर खास ध्यान गिया जा रहा है खुद गुझरात के डीजीपी, विकास सहाय पुलिस बल के साथ सुरक्षा विवस्ता का जायजा ले रहे हैं यात्रा मारग के सम्वेदनशील इलाकों में क्राइम ब्रांच की टीम सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पैदल पैट्रोलिंग, 3D मैपिंग, AI समेथ कई तखनीक का इस्तिमाल कर रही है सुरक्षा व्यवस्था में भी कोई कमी न रह जाए उसके लिए आज रूट रियरसल भी हो चुका है और अब पुलिस जो है वो हेलिकॉप्टर से बैट्रोलिंग के साथ साथ ड्रॉन और 3D मैपिंग के जरिये जो है पूरी तरह से ध्यान अखेगी कि जो सम्वेदनशील इल पूरी से आजय कुमार और एमदबाद से ब्रुजेश दोशी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट गुड न्यूस टुड़े झाल